अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिये हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले बिक बोस में तीन वाइल्ड कार्ड एंट्री होने के बाद घर का माहोल और भी बदल गया है पहले घर में दो गुरूप थे लेकिन अब घर तीन गुरूपों में बढ़ता नजर आ रहा है इस बीच तीन दिसंबर को घर से बेगर होने की प्रकिरिया शुरू होगी खास बात यह है कि इस बार घर में कौन रहेगा और कौन नहीं यह फैसला घर का कप्तान यानि की सिदार्थ सुकला करेंगे बिग बोश की नोमिनेशन पर किरिया का एक प्रोमो वीडियो आया है इस वीडियो को देखकर ऐसा लग रहा है कि अब सिदार्थ सुकला और सैनाज कोरगिल की दोस्ती में दरार पड़ सकती है इस वीडियो को बिग बोश की ट्विटर के अधिकारिक अकाउंट पर साजा किया गया है इस वीडियो को साजा करते वे लिखा गया है कि सिदार्थ सुकला को मिला नोमिनेशन का पावर क्यों सिदार्थ से खफा है सैनाज इस प्रोमो वीडियो में दिखाया गया है कि सभी घरवाले गार्डन एरिया में हैं बिग बोस सबसे पहले आसीम और माहिरा को बलाते हैं सिदार्थ माहिरा को सुरक्षित करते हैं और आसीम को नोमिनेट इसके बाद बिग बोस आर्टी सिंग और पारस थाबड़ा को बलाते हैं सिदार्थ आर्टी को सुरक्षित करके पारस को नोमिनेट करते हैं सिदार्थ के इस फैसले के बाद सैनाज माहिरा से बात करती भी नजर आ रही है सेनाज मायरा से कहती है उसने मुझे दोबारा तकलीफ दी है मुझे उसका फैसला बहुत गरत लगा अब मैं उससे कभी भी बात नहीं करूँगी वही दूसरी और प्रोमो में विशाल अदित्ये शिंग पारस थाबड़ा से बात करते वी दिखाई दिये विशाल पारस से कहते हैं तुम कहीं खो गए हो मुझे वही पारस चीए जो पहले था इस प्रोमो वीडियो के बाद इतना तो तै है कि घरवालों की किसमत का फैसला सिधार्त शुकला करेंगे जिसके बाद घर में बवाल मचना तै है